नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश जाट मालवा एकेडमी इंदौर में आपका एक बार फिर स्वागत करता हूं। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। कल जहां हमने हॉर्टिकल्चर को विराम दिया था, हम वहीं पर वापस आते हैं और इसी के साथ वापस हॉर्टिकल्चर हम स्टार्ट करते हैं। आपको याद हो रहा होगा पोमोलॉजी में जो चीजें थी वो मैं आपको पूरी क्लियर कर चुका हूं। जेआरएफ में जितने भी क्वेश्चन उससे बने थे वो सब उसमें मैं ऐड कर चुका हूं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। पुष्प विज्ञान क्या है? फ्लोरिकल्चर। पोमोलॉजी दो शब्दों से बना था, एक तो लेटिन से बना था, ग्रीक से बना था, लेकिन लेटिन ग्रीक दोनों आ जाए तो उस कंडीशन में सी और डी ऑप्शन जब आएगा, यदि उपरोक्त में से दोनों दे दे तो बहुत अच्छी बात, उसे लगाना, अगर नहीं दे तो लेटिन शब्द को मत लगाना, आपको लॉजी शब्द को लगाना है। पुष्प विज्ञान यह लेटिन भाषा का शब्द है जिसके अंतर्गत शोभाकारी एवं अलंकृत बागवानी फूलों को अध्ययन किया जाता है। इसके विशेषज्ञों को फ्लोरिकल्चरिस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्लोरिकल्चरिस्ट कहते हैं। अगर हम बात करें तो इसके ऊपर पुष्प विज्ञान को एंथोलॉजी भी कहते हैं। एंथर, एंथर पढ़ेंगे बायोलॉजी में हम उधर। प्रथम डिजिटल फूल नीलामी केंद्र कहाँ है? आरएचओ 2016 का क्वेश्चन पूछा गया है। क्या है? 2016, आरएचओ 2016 रूरल हॉर्टिकल्चर एक्सटेंशन ऑफिसर जो पिछली एग्जाम हुई थी उसमें पूछा गया था कि प्रथम डिजिटल फूल नीलामी केंद्र कहाँ है, तो वो बेंगलोर में है। कहाँ है? बेंगलोर में है। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि यह कहां पर है। तो प्रथम डिजिटल, अब तो बहुत सारे हो गए होंगे, लेकिन प्रथम, अ, डिजिटल फूल नीलामी केंद्र की अगर मैं बात करूं तो यह कहां है? बेंगलोर में है। कहां है? बेंगलोर में। ये पिछली आरएचओ 2016 में क्वेश्चन पूछा गया है, आपके आरएचओ के भी क्वेश्चन पेपर में लगा चुका हूं और आपके इस सिलेबस में हॉर्टिकल्चर में मैं ऐड कर चुका हूं। आगे बढ़ेंगे आप, इसमें अब हम देखेंगे सब्जी विज्ञान, जिसको हम क्या कहते हैं? ओलेरीकल्चर कहते हैं। यहां ओलेरीकल्चर दो शब्दों से मिलकर बना है। किससे? दो शब्दों से मिलकर बना है, ओलेरिय और कल्चरा से मिलकर बना है। सिंपल सा है, याद नहीं करना है। यह लेटिन भाषा का शब्द है, इतना सा याद रखना। लगभग लगभग लेटिन लेटिन शब्द ही आ रहे हैं, लेकिन पोमोलॉजी एक ऐसा शब्द आया कि लेटिन से भी है वो और ग्रीक से भी है, और दोनों में से भी अगर चूज करना पड़े तो हमें उसे ग्रीक शब्द मानना है। वैसे तो अगर मैं बात करूं कि जितने भी कल्चरल शब्द आते हैं, जैसे मैं अगर बात करूं C U L T U R E, जहां भी आपको एल टी दिख जाए, क्या दिख जाए? एल टी जहां भी दिख जाएगा आपको उसको लेटिन शब्द मानना है। और जहां भी आपको लॉजी दिख जाएगा, क्या दिख जाए? जहां भी आपको लॉजी मिल जाए वहां आपको क्या मानना है? ग्रीक शब्द मानना है। और यहां पर इसको क्या मानना है? कल्चरा में एलटी जहां मिल जाए उसे लेटिन मानना है।
एक याद रखना है ना। अब एक छोटी सी ट्रिक और याद आई मुझे यहाँ पे, इसी के साथ मैं थोड़ा सा रुकूंगा, इसके बाद बात करूंगा। अरे मौसम बेईमान हुआ आज पहली बार, गाना है, अरे मौसम बेईमान हुआ आज पहली बार, गाना नहीं गाऊंगा, गाने अगर गाऊंगा तो लेक्चर नहीं हो पाएगा, गाने गाएंगे आगे। तो अरे मौसम बेईमान हुआ आज पहली बार, तो याद रखना मौसम जो शब्द है तो अरे अरेबिक शब्द है, ऐसे आपको याद रखना है, ठीक। ये थोड़ा डिफरेंस है इसमें। अगर और मैं बात करूं तो रबी, खरीफ और जायद, तीनों में मौसम खराब हो रहा है आजकल, किसानों की फसल खराब हो रही है। तो रबी हुई, खरीफ हुआ, चाहे जायद हुआ, तीनों फसलों में मौसम खराब हो रहा है और किसानों के ऊपर मार पड़ रही है। तो याद रख लेना गाना कि मौसम बेईमान हुआ आज पहली बार, है ना, तो पहली बार नहीं हो रहा, हर बार हो रहा है, किसानों का नुकसान हो रहा है और हमें उसी पे वर्क करना है और उसी पे अधिकारी बन के इनकी सेवा करना है। सेवा करना है, है ना, रिश्वत नहीं लेना है, सेवा करना है किसान की, इसीलिए हम वहां जा रहे हैं, ठीक है। तो अब देखेंगे यह लेटिन भाषा के दो शब्द, ये का शब्द है जिसके अंतर्गत सब्जी उत्पादन का अध्ययन किया जाता है। इसके विशेषज्ञ को ओलीकल्चरिस्ट कहते हैं, जिसे ये क्या पूछा गया, आर एच ओ 2016 में पूछा गया है कि सब्जी विज्ञान में इसको क्या कहते हैं विशेषज्ञ को, तो ओलेकल्चरिस्ट कहते हैं। 2016 का आर एच ओ का क्वेश्चन लगाना उसमें आपको मिल जाएगा। सब्जी विज्ञान के पिता क्या, इनको भी जो आ, मतलब विश्व के हॉर्टिकल्चर के पिता है बेली, वही इसके क्या है, पिता है। तो आपको इसको जनरली इसको याद कर लेना। आप देखेंगे फल एवं सब्जी परिरक्षण, क्या देखेंगे, फल एवं सब्जी परिरक्षण विज्ञान, फ्रूट एंड वेजिटेबल प्रिजर्वेशन। अब इसकी अगर हम बात करें तो हॉर्टिकल्चर की जितनी शाखा है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। इसके बाद में प्लांटेशन क्रॉप आएगा, मेडिसिनल प्लांट आएगा, उनके बारे में भी मुझे आपको पढ़ाना है, बताना है। जैसे गुलाब की खेती पढ़ाना है, नारियल पढ़ाना है, खजूर पढ़ाना है, जितने भी प्लांटेशन क्रॉप उधर आते जाएंगे, नारियल वगैरह, वो भी आपको मैं पढ़ाऊंगा। तो अब देखेंगे फ्रूट एंड वेजिटेबल प्रिजर्वेशन, जिसे फल सब्जी संसाधन या प्रौद्योगिकी के नाम से जाना जाता है। इसके अंतर्गत इन्हें लंबे समय तक सुरक्षित रखने की विधियों का अध्ययन किया जाता है। भाई युद्ध हुआ, युद्ध होते हैं, युद्ध हुआ भी है, तो युद्ध होते हैं तो उस समय उस समय जो व्यक्ति थे उनके दिमाग में आया कि हम ऐसा क्या करें कि भोजन को लंबे समय तक सुरक्षित रख सके। तो उन्होंने कुछ टेक्नोलॉजी लेके आए, जैसे हम अचार बनाते हैं, अचार बनाने में क्या करते हैं हम नमक का यूज करते हैं। तो नमक का एक रेशो जो होता है, सत्रह परसेंट जो रेशो होता है, वो क्या करता है, जीवाणु बैक्टीरिया को मारने का काम करता है। तो इन्होंने ऐसा प्रिजर्वेशन का काम किया और उसे लंबे समय तक सुरक्षित रखने का काम किया। टोमेटो से अभी हम टोमेटो सॉस बनाते हैं, बहुत सारी चीजें हैं, तो उसका अध्ययन इसके अंतर्गत आता है। इसके विशेषज्ञों को फ्रूट टेक्नोलॉजिस्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? इसके विशेषज्ञों को फ्रूट टेक्नोलॉजिस्ट कहते हैं। <coughs> आगे बढ़ेंगे।
अब देखेंगे, अभी मैंने सिर्फ यहां नाम लिखे हैं, इनका मैं विशेष रूप से इनका चैप्टर पढ़ाऊंगा और इसके अंतर्गत जो भी आएगा वो पढ़ाऊंगा। औषधि पौधे यानी मेडिसिनल प्लांट पढ़ेंगे, सुगंधित पौधे यानी एरोमेटिक प्लांट भी हम पढ़ेंगे। इसके बाद में रोपण पौधे यानी प्लांटेशन की मैं बात करूं तो जो प्लांटेशन क्रॉप जितनी भी आती है उन प्लांटेशन क्रॉप की भी मैं चर्चा करूंगा, उनका विस्तृत अध्ययन एक एक को मैं पढ़ाने की कोशिश करूंगा। लेकिन मैंने यहाँ सिर्फ शाखा लिखी है, ज़्यादा इनकी परिभाषा लिख के मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता हूं। जो समय है वो हमें उसका उपयोग करना है और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना है, ठीक। भारत में चार उद्यानिक विश्वविद्यालय है। क्या है? भारत में चार उद्यानिक विश्वविद्यालय है, आपको याद रखना है। पहला पूछेगा कि भारत का प्रथम उद्यानिक विश्वविद्यालय कौन सा है, तो आपको सोलन बताना है। क्या बताना है? सोलन बताना है, हिमाचल प्रदेश, जिसको 1987 में क्या किया गया था, बनाया गया था। 1987 डेट आपको याद रखना है क्योंकि प्रथम है, या तो प्रथम में सिंपल क्वेश्चन पूछेगा तो सोलन का नाम लेगा, लेकिन अगर वो डेट पूछ ले तो 1987 में इसकी स्थापना की गई थी। दूसरा देखो, उससे जुड़ा हुआ ही है, देखो सात यहां आया, सात यहां आया, क्या आया? सात यहां आया, सात यहां आया, यहां आया दस, यहां आया ग्यारह। तो याद रखना है 1987 को हमें याद रखना है, 2007 को याद रखना है, 2010, 2011, चार डेट इसमें हमको याद रखना है। तदेपल्लीगुड़म आंध्र प्रदेश में है, दूसरा कहां खुला? आंध्र प्रदेश में। हो सकता है इसको पूछे नहीं पूछे आपसे, पहला तो पूछेगा वो, अगर यहां से आएगा तो पहला पूछेगा या पूछेगा चौथा। दूसरा है नवागढ़म बगलकोर, ये है कर्नाटक में, कहां है? 1910 में। जबकि रियल बताऊं सबसे पहले यहां खुलना था, कर्नाटक में खुलना था, लेकिन हिमाचल प्रदेश में लेके गए, वहां पहला खोला गया। अब अगला देखो, रानीपुर गढ़वाल उत्तर उत्तराखंड में है, ये 2011 में बना है। तो ये जो दो करंट के डाटा है ये आपको याद रखना है कि भाई अब कितने हो गए हैं, चार हो गए हैं। पहला कहां हो गया? हिमाचल प्रदेश में, दूसरा आंध्र प्रदेश में, तीसरा कर्नाटक में और चौथा उत्तराखंड में हो गया है। तो इस तरह से चार उद्यानिक विश्वविद्यालय के बारे में आपको याद रखना है। मध्य प्रदेश का प्रथम उद्यानिक महाविद्यालय मंदसौर में स्थापित किया गया। कहां किया गया? मध्य प्रदेश का प्रथम उद्यानिक महाविद्यालय मंदसौर में स्थापित किया गया। क्या ये महाविद्यालय जो है स्टार्टिंग से ही हार्टिकल्चर रहा है या इसे बाद में हार्टिकल्चर में तब्दील किया गया? तो मैं आपको बता दूं, उसका नाम है के एन के, कैलाशनाथ काटजू, उनके नाम से बना है कैलाशनाथ काटजू। जैसे मैं सीहोर से पढ़ा हूं, सीहोर से मेरा बीएससी है, तो वहां आर ए के रफी अहमद किदवई कृषि महाविद्यालय। ऐसे ही के एन के कैलाशनाथ काटजू, उनके नाम पे उद्यानिक महाविद्यालय प्रथम मध्य प्रदेश में स्थापित किया गया। यह पहले एग्रीकल्चर कॉलेज था। क्या था? यह पहले एग्रीकल्चर कॉलेज था और इसको क्या हुआ, 2002 में हॉर्टिकल्चर कॉलेज के रूप में चेंज कर दिया गया। अब मैं बात करूं तो हॉर्टिकल्चर कॉलेज है हमारे यहां, लेकिन यूनिवर्सिटी नहीं है, जबकि यूनिवर्सिटी भी बनाना चाहिए। एग्रीकल्चर की दो यूनिवर्सिटी है, जे एन के वी आरवीएस दो यूनिवर्सिटी है, एक 1964 में बनी, एक 2008 में बनी, लेकिन हॉर्टिकल्चर की यूनिवर्सिटी नहीं है, है ना। ये जो है इन यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आरवीएस के अंतर्गत आता है। अब देखो ये के एन के जो है कैलाशनाथ काटजू, मैं लिख देता हूं कैलाशनाथ काटजू, ये इनका नाम है और इन्हीं के नाम पे इसको क्या बोलते हैं, के एन के। और याद रखना 2002 में, 2002 इसके पहले ये एग्रीकल्चर कॉलेज था, लेकिन बाद में 2002 के बाद में इसको क्या कर दिया, हॉर्टिकल्चर कॉलेज के रूप में चेंज कर दिया, हॉर्टिकल्चर। अब देखेंगे तथा दूसरा औद्यानिक महाविद्यालय छिंदवाड़ा में स्थापित किया गया, लेकिन उसका कार्य लंबित हो गया, उसका कार्य लंबित हो गया। वैसे ये दूसरा था लेकिन कार्य लंबित हो गया। तो उसके लिए अगर हम बात करें तो ऐसा नहीं पूछेगा, पहला पूछेगा, <coughs> दूसरा तीसरा पूछे तो वो ऐसा पूछेगा नहीं। लेकिन वैसे तो छिंदवाड़ा को किया गया था, लेकिन उसके पहले रेहली सागर में 2008-9 से आठ नौ, आठ, सॉरी, दो हजार अठारह उन्नीस सत्र से उन बच्चों की पढ़ाई चालू हो गई। तो रेहली सागर में दूसरा हॉर्टिकल्चर कॉलेज की स्थापना की गई। क्या की गई? स्थापना की गई। और उसमें बच्चों का जो सेशन था, जो पीईटी या जो ये एग्जाम होती है, पीवी की जो एग्जाम होती है, उसके थ्रू जो एडमिशन होते हैं, उसमें 2018-19 में सत्र चालू किया गया। लेकिन छिंदवाड़ा जो है, छिंदवाड़ा अभी थोड़ा लंबित पड़ा है, वहां जो भी समस्या आ रही है, बिल्डिंग की व्यवस्था है, जो भी समस्या है, वो बच्चों को मर्ज कर रहे हैं, वहां थोड़ा सा अभी प्रॉब्लम है। तो हमें तो ये याद रखना है कि पहला मंदसौर है, उसके अलावा रेहली और छिंदवाड़ा दो कॉलेज है, दूसरा तीसरा भले ही मत याद करना, लेकिन ये याद रखना कि पहला मंदसौर, इसके बाद में रेहली सागर और दूसरा तीसरा जो है छिंदवाड़ा में है। इस तरह हमें कुल मिलाकर ये याद रखना कि अब तीन उद्यानिक महाविद्यालय हमारे मध्य प्रदेश में हैं। ठीक है, आगे मैं बात करूं तो भारत का एकमात्र उद्यानिक एवं वाणिज्यिकी वानिकी विश्वविद्यालय जो कहाँ है, सोलन हिमाचल प्रदेश में। कहाँ है? सोलन हिमाचल प्रदेश में स्थापित किया गया है। फिर देखेंगे national horticulture board NH NHB, NHB कहाँ है? गुड़गांव। गुड़गांव कहाँ है? हरियाणा में। 1984 में इसकी स्थापना की गई।
ये डेट इंपॉर्टेंट है, इसको पूछता है एनएचएम की, एनएचबी की स्थापना क्या गई है। एनएचएम तो 2005 में है, एनएचबी की स्थापना 1984 में गुड़गांव हरियाणा में स्थापना की गई है। और यहीं पर आरएचओ का तीसरा क्वेश्चन हमारा आ गया है, यहीं पे आरएचओ 2016 का, मतलब जो हम BASIC HORTICULTURE पढ़ रहे हैं उसमें पिछली एग्जाम के तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं, 25 में से तीन क्वेश्चन तो यहां पर आ चुके हैं। तो याद रखना, नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड एनएचबी की स्थापना गुड़गांव हरियाणा में उन्नीस सौ चौरासी 1984 में की गई। और इससे साथ में याद रखना आरएचओ का 2016 का पेपर लगाना आपको मिल जाएगा कि यहां आरएचओ में पूछा गया है, इसलिए हमारे लिए जितने भी हम फैक्ट ला रहे हैं वो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। आप देखेंगे नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन यहां मिस हो गया है, यहां नेशनल हॉर्टिकल्चर ये क्या है, ये मिशन है। इसकी स्थापना 2005 में की गई, आपको ये डेट भी याद रखना 2005 में की गई है, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, इसमें मैं उम्मीद करूंगा आपको तीन चीज याद रखना है। क्या है, पहला जो आ, मतलब मैं बात करूंगा कि पूछेगा कि कितने हॉर्टिकल्चर कॉलेज है, तो बताना है मंदसौर है, रेली सागर है और एक छिंदवाड़ा है। और छिंदवाड़ा को याद रखना मक्का में अभी वो प्रसिद्ध हो रहा है, छिंदवाड़ा में मक्का अच्छी लगाई जा रही है, इसलिए मक्का उत्पादन में छिंदवाड़ा जो है प्रथम स्थान पर जा रहा है। ठीक है, आज की क्लास हम यही विराम देंगे, इसके आगे हम कल देखेंगे। इसके आगे जो भी हम मैटर देखेंगे आपको ये थोड़ा याद रखना है, तीन कॉलेज जो भी है, ठीक। आगे पढ़ेंगे, आप सभी लोग मेरे साथ बने रहिए। धन्यवाद साथियों, जय हिंद, जय भारत।